ओफिस मा नास्तो मंगावा मंजूरी लेवाना परिपत्र नों मामलो परिपत्र जाहर करनार महिला अधिकारी नी बदली थाई सहाइक राज्यविरा कमिश्णर अन्वेशा भटनी बदली अमदावाद खाते औरिट सेल मां मुखवा मां तेमने आव्याशे तो परिपत्र जाहर करनार महिला अधिकारी नी बदली दार वड़ा खावा मंजूरी लेवानू कहनार महिला अधिकारी नी बदली अमदावाद खाते सहाइक राज्यविरा कमिश्णर अन्वेशा भटनी बदली अमदावाद खाते औरिट सेल मां तेमने मुखवा मां आव्या कच्री ना कर्मच्वारी ने नास्तो करवा मंजूरी मांगवाना जे विवाद हतो तेमा आ नेणे लिवा मां आविवाद ने लईने ते ओचल्चा मां आव्या हता नारा विभागे कुल वर्ग एकना 56 अधि अधिकारियों करेशा ने बतली करवा मां आविशू हतो इमाबनो हाने शू पगलाले मां आवि था नारा विभागे कुल 56 अधिकुल ना वर्गेक ना तेलिकारियों है जे मां अन decor बटी वर्या कर्वा हने अविवे फ़ाै विवाद मां आविजुदॉ पोतानी कचेरी मा राज्य सहायक वेरा कचेरी अम्दाबाद गटक त्रण मा फरत बजावता एक अज ओफिसना बड़ा तरीके ओफिसना अन्य करमचार्यों ये दालवडा अथवा तो नास्तों को फ़र प्रकार्णों अफिसना मंगावू नहीं है ने मंगावू होय तो एना बाद बाद नारा विभागे जे बडलीयों करीशे मा अनुवेशा बटनी पन बडली करवा मा आविशें गटक तरण राज्य वेरा सायक कमिश्णर नी कचेरी मा थी बडली अने तेमने ओडिट मा एक तलेके साहिर पोस्टिंग आप आमा आविशें उन्छपन लोगों नी बडली मा अनुवेशा बटनों पन समाविश्था होँशें तरणनी कचछरी मा अन्वेशा बट नौकरि करें ऎमन नीचे नास्तारना करमचारियों एमने नास्तो मंगा ओंचे तो उस सब्करणी कर्मचारे अध करम आणजिया ho आफ्ड़ीनेव घंड़ा अद्यक्ति अधिकारियों नी शाहिजाование नी पन्हें लोटे है अधिकार्यों ने बदली कराई शे तो नियम मुझे बदली करवा मावी शे कि तेमा अपन कोई विवादों सामे आवे हाता लोकसबानी चुनकनी आवी रही शे ए पहला राजे सरकारे जे डियू प्रमोशन चे अन्ने लामा समय ती एकले के त्रण वरस नो समय गारों जे मरियादार रहती हुए शे ए वरस ठया शे एवा अधिकारियों अन्ने खाली जग्याओ कारण के सतत स्टी आई चाहितना नवा बरती प्रक्रिया चाले रही शे एमाई टले अधिकारियों नी जे आवन जावन शे यथा वच्छे आवर्ग एकना अधिकारियों नी बदली ए बजेट आवी रही शे ए पहला प्रकार्नी स्वाबावीक रूटीन बदली हाल जोई शकाए बिल्कुल थी आ भार हीरन तमां विगतों बदल तो जे प्रमाणे लोगसभा एलेक्शन आवी रही शे औने बजेट पन आवी रही शे ते प्रमाणे अबधी ज बदली हो छे ते रूटीन बदली हो छे अने जैसो दिवात करवा मावे अनवेशा भटने बदली तो ते नास्ताना विवाद ने लेने जे पंचावन अधिकारियों साथे एक तेमनी पन बदली करवा मावी शे टोटल वर्ग एक ना छपन अधिकारियों नी बदली शे ते करवा मावी शे अन महत्वर्न समचार भारते वतुएक सित्ती अरे इसरोय वतुएक सित्ती हांसल करूछे सुर्ययान चंद्रयान बाद हवे गगन यान पर सफरता प्रवक लॉंच थाई गउचे समारा आठ वागे लॉंच थवानू हतु परन्तु पास सेकड पहला तेनू लॉंचिंग अचनक खराब बातावरना करने रोकी देवामा आविउ हतु त्यारे गगन यान मिशन नी जे टेस्ट प्लाइड हती तेने लॉंचिंग थाई चुक्युँछे चनरयान नी सिद्धी बाद, सुरयान नी सिद्धी बाद, हवे गगन यान पन सफ़रता पुर्वकन लॉंच थाई चुक्युछे पहली उडानू नामची आप अमा आविचे चे टेस्ट वीकल अरबोट मिशन एक अरबोट मिशन एक मा क्रू मोडियूर लॉंच करवा मा आविचे इस दर बनाइन तच्डाउन वेलोसिटी वियान आव ब्सरविंग अराउं नाइन मीटर्स पर सेकेंड वेलोसिटी वाल अल्टिटूट इस अराउंड शुक्स हंडड़ मेटर्स तो खास सोड किलमेटर उपर जेही तेरबाद पैराशूर्फ खुलवानूँचे एवी माहिती मडी रही छे साथे साथे गगन्यान माटे आजे महतोन दिवस करके सवारे पहला आठ वागे लॉंच करवानू हतू तेरबाद अटकाई दवामा आवियू त्यारे एवखते इसरो निविदन करियू हतू के आजे जे लॉंच करवामा आउशे तेनों लॉंचिंग सफरता पुरवक साथे खुबज महतोन दिवसा कही शकाई गगन्यान मिशन ने इसरो जे सफरता पुरवक पार कर्यू छे खास आपरिक्षन उडांजे चे ए मानो रहीत मिशन माटे एक मंच तयार करवानों छे जेनाथी भारतिय अंतरिक्ष यात्री को जे पढ़ हशे ते पढ़ गगन्या कारेक्रम मा जाई शक्षे खास बेहजार बच्छी सुध्यारे मानो पड्या मुकल वामा उशे when the crew module touches down eventually the main parachutes also will be released away from the crew module impact is sensed now the confirmation is available for a successful splashdown of the crew module यहाँ की घोशना कर दी गई है क्रिव मॉड्योल को सुरक्षद टॉच्डवन करा दिया गया है बंगाल के खाडी पर यह आप विजूल देख सकते हैं कुछी की लहर वैग्यानिकों में jubilant ambience in the Mission Control Center here at Satish Dhawan Space Center Shree Harikota on your TV screens the visuals live from the Bay of Bengal this is the mission director the TV D1 mission has fully accomplished its objectives the crew module has safely landed the targeted point mission अदेश्य प्राप्त कर लिया गया है अब आपको समुदित करेंगे इसरो अद्यक्ष श्रिया सॉमनाथ isro has achieved a successful test vehicle flight and has moved a step closer to the prestigious Gaganyan Mission we take leave from you do continue to stay tuned for the address by Secretary TOS Chairman isro Shree S. Somnath आप सभी दर्शकों को शुब काम नाए हम आप से आकिया लेते हैं आप सर्थ करेंगे तो खास इसरो दुआरा पैला आठ हागे जेचे अको दुआ मिशन जेचे एक खास मोकूफ रखवा माव वहतू परंदुआ 10 वागे वातार रन स्वच्छता श्री हरीकोटा सतीष दवन स्पेस सेंटर थी गगन्यान मिशन नू सफ़ड़ता फुर्वक लॉंच करवामा आविए पहला आठ वागे लॉंच करवामा अवनार हतु पचे अर्दो कल्ला खने पिस ताले समिट जेत लू मोलू करवामा आव टॉच्छ वागे और टेश वेकल आव्ट मिशन एक जुनाम चे थी वीध एन आड एन लॉंच करवामा आट्राश्टो आएप्स्ट्ट्व श्री वेकल रॉंच करवामा इंच्छ्व अनुन। पर्फस ऑ्ट्ट्रा श्री डॉंच्ड परफस दिस अ मिशन वास्ट्रा ग् our program through a test vehicle demonstration in which the vehicle has gone up to a uh मक भ층 where the speed of sound slightly above that and initiated a boat condition for the crew escape system to function uh it took the crew escape system took the crew module, leave from the vehicle and uh subsequent operations to the crew module separation from the crew escape system all the parachutes operating and touched down on in the sea at the required velocity has been very well accomplished and we have good confirmation of the data of all of this and we will be further doing the uh approach recovery operations of the crew module to be collected from the sea brought to the port by the ships that activity will continue to happen uh till now based on the data everything has performed very nominally and perfect i will also like to tell the reason for why we had a hold uh we initially wanted the launch to happen at eight o'clock in the morning but there was some weather related issues we have rescheduled the launch to 8 45 a.m but after going through the nominal liftoff process there was a hold issued by the ground computer which is called the automatic launch sequence computer which detected a sort of a non-conformance for allowing the engine to continue the thrusting to further go so this happened due to a monitoring anomaly in the system so we could identify it very very fast and correct it and uh to make the stage ready it took some time to refill the gases and that once that has been completed we went through the proper automatic launch sequence which checked the entire health of the vehicle and finally the mission computer and the ground checkout computer authorized the launch to take off which released the rocket from the launch pad and activities of the flight as well as the post termination about sequence also got executed perfectly so i'm very happy that our team could understand uh in case of any anomaly how to rectify and come back fast as fast and congratulations to everybody